हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे। तो स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with Mandeep. तो देखिए दोस्तों, आप सोचेंगे कि हमने अपना नाम स्टडी विद मनदीप क्यों रख दिया, क्योंकि हमारे एक मित्र ने बताया कि चैनल सर्च करने पर नहीं मिल रहा, तो कोई यूनिक सा नेम टेक किए, तो इसलिए हमने इसका नाम स्टडी विद मनदीप रख दिया। तो देखिए दोस्तों, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं पाँच जून 2023 की करंट अफेयर और फुल बत्ती वाली क्लास का रिवीजन। तो देखिए दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल नाटो देश नाटो सदस्य देशों द्वारा हाल ही में आर्कटिक चैलेंज एक्सरसाइज 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो हमारा आंसर होगा आर्कटिक चैलेंज एक्सरसाइज 2023 का आयोजन फिनलैंड के अंदर किया गया। फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी है। तो देखिए दोस्तों, अब हम नाटो के बारे में डिस्कस करते हैं। क्यों अगर नाटो का जिक्र आया है तो अब हम नाटो के बारे में डिस्कस करते हैं। नाटो की स्थापना उन्नीस सौ उनचास को हुई। नवीनतम सदस्य फिनलैंड है। इसके अंदर कुल देश इकतीस हैं। इसका हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स के अंदर है। फिर देखिए दोस्तों, नाटो की स्थापना उन्नीस सौ उनचास के अंदर हुई। नवीनतम सदस्य फिनलैंड है। कुल देश इकतीस हैं। हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स के अंदर है। अब आर्कटिक चैलेंज एक्सरसाइज का जो जिक्र हुआ 2023 आर्कटिक चैलेंज एक्सरसाइज ये हुई तो फिनलैंड के अंदर है, लेकिन देखिए दोस्तों इसके बारे में कुछ और तथ्य जानते हैं। इसका ये जो है छठा संस्करण है और ये अकेले फिनलैंड के अंदर नहीं, नॉर्वे, स्वीडन और फिनलैंड के अंदर इसका तीन देशों के अंदर इसका आयोजन किया गया है। उद्देश्य क्या है इसका? फिनलैंड की रक्षा करना। मतलब कि जो आर्कटिक चैलेंज एक्सरसाइज 2023 है, इसका उद्देश्य क्या है? फिनलैंड की रक्षा करना। तो देखिए दोस्तों, नॉर्वे की राजधानी ओस्लो, स्वीडन की स्टॉकहोम और डेनमार्क की कोपेनहेगन। नॉर्वे की ओस्लो, स्वीडन की स्टॉकहोम, डेनमार्क की कोपेनहेगन। तो देखिए दोस्तों, आगे हमारा सेकंड क्वेश्चन है, हाल ही में बौद्ध धर्म को समर्पित पोषण पोया पर्व कहाँ आयोजित किया गया? मतलब कि जो पोषण पोया पर्व है वो कहाँ आयोजित किया गया है? ये श्रीलंका के अंदर आयोजित किया गया है। और पोषण पोया जो पर्व है ये जून माह की पूर्णिमा को मनाया जाता है। मतलब कि जो हर साल जून माह की जो पूर्णिमा आती है उसको पोषण पोया पर्व मनाया जाता है, श्रीलंका के अंदर मनाया जाता है। सम्राट अशोक के पुत्र अरहंत महिंद्रा ने, मतलब अब सम्राट अशोक ने अपने पुत्र अरहंत महिंद्रा को श्रीलंका में बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए भेजा था। महात्मा बुद्ध को पूर्णिमा के दिन मोक्ष, जन्म व जन्म व ज्ञान तीनों की प्राप्ति हुई। मतलब कि महात्मा बुद्ध को ज्ञान, मोक्ष और जन्म तीनों उनके बुद्ध पूर्णिमा के दिन हुए। महात्मा बुद्ध को मोक्ष कहाँ प्राप्त हुआ? कुशीनगर के अंदर।
तो आगे देखिए दोस्तों, हमारा तीसरा क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें अध्यक्ष, अठहत्तरवें स्तर के अध्यक्ष डेनिस फ्रांसिस का संबंध किस देश से? मतलब कि जो संयुक्त राष्ट्र सभा के अठहत्तरवें स्तर के जो अध्यक्ष डेनिस फ्रांसीसी, फ्रांसिस हैं, उनका संबंध किस देश से है? तो देखिए दोस्तों, उनका संबंध त्रिनिदाद टोबैगो से है। मतलब कि त्रिनिदाद टोबैगो के राजदूत हैं। UNGCA United Nation General Assembly, संयुक्त राष्ट्र सभा। तो इसके बारे में हम पढ़ते हैं। देखिए दोस्तों, विश्व की इसे लघु संसद भी कहते हैं। अठहत्तरवें जो इसका जो U N G C, U N G A का जो अठहत्तरवां स्तर है, इसके जो अध्यक्ष हैं वे कौन है? डेनिस फ्रांसीसी, फ्रांसिस। ये जो डेनिस फ्रांसिस फ्रांसिस हैं, ये त्रिनिदाद टोबैगो के राजदूत हैं। जो इसकी सतहत्तरवीं बैठक के जो सतहत्तरवें स्तर के जो अध्यक्ष थे वे कौन थे? सोबो कुरैशी, जो कि हंगरी के थे। आगे देखिए दोस्तों, यूएनओ यूएनओ की स्थापना कब हुई? चौबीस अक्टूबर चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को यूएनओ की स्थापना। यूएनओ का हेडक्वार्टर यूएसए के अंदर, कुल देश इसके अंदर एक सौ तिरानवे है। साउथ सूडान इसका नवीनतम देश सदस्य है। महासचिव इसके कौन है? एंटोनियो गुटेरस, जो कि पुर्तगाल के हैं। इसके कुल अंक छः हैं। मतलब कि यूएनओ की स्थापना कब हुई? चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस, हेडक्वार्टर यूएसए के अंदर, एक सौ तिरानवे देश इसके सदस्य हैं। साउथ सूडान नवीनतम देश है। महासचिव एंटोनियो गुटेरस, जो कि पुर्तगाल के हैं, और इसके कुल अंक कितने हैं? छः। आगे देखिए दोस्तों, हमारा फोर्थ क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में रहा जूना खटिया गांव का संबंध किस राज्य से? मतलब कि जो जूना खटिया गांव है वो किस राज्य का गांव है? तो ये जो जूना खटिया गांव है ये गुजरात के कच्छ के अंदर है। मतलब कि जो जूना खटिया गांव है ये गुजरात का गांव है और गुजरात के कच्छ के अंदर है। खुदाई में हड़प, मतलब यहाँ से क्या ये चर्चा में क्यों रहा है? क्योंकि यहाँ से हड़प्पा सभ्यता से पूर्व के शहरी चरण के जो अवशेष मिले हैं, मतलब कि लगभग पाँच हज़ार साल पुराने शहरी हड़प्पा सभ्यता के शहरी अवशेष मिले हैं। तो इसके अंदर क्या क्या मिला है? मिट्टी के बर्तन, सीप, सीप की चूड़ी, कब्रिस्तान। कब्रिस्तान को नेक्रोपोलिस भी कहते हैं। मतलब कि इसके अंदर क्या क्या मिले हैं? मिट्टी के बर्तन, सीप की चूड़ी, कब्रिस्तान। ये लगभग कितने पुराने साक्ष्य मिले हैं? पाँच हज़ार साल पुराने। धोलावीरा गुजरात के अंदर है, जिसे विश्व धरोहर विश्व धरोहर के अंदर शामिल कर लिया, यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर के अंदर शामिल कर लिया गया है। आगे देखिए हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है दोस्तों, हा, हाल ही में पिछले दो दशकों की भारत की सबसे भीषण ट्रिपल ट्रेन दुर्घटना कहाँ हुई? तो ये हुई है हमारी उड़ीसा के अंदर। और स्थान कौन सा है उड़ीसा के अंदर? बालासोर स्थान पर। ट्रेन कौन सी कौन सी थी? कोरमंडल एक्सप्रेस, बेंगलुरु हावड़ा एक्सप्रेस। इसका जो रीजन शो किया रेलवे बोर्ड ने वो क्या है? Electronic interlocking system.
कहाँ हुई है घटना? उड़ीसा के अंदर। ये स्थान कौन सा? बालासोर। और ट्रेन कौन सी थी? कोरोमंडल एक्सप्रेस व बेंगलुरु हावड़ा एक्सप्रेस। रीजन क्या है? Electronic take interlocking system. आगे देखिए दोस्तों, हमारा सिक्स क्वेश्चन, संयुक्त संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की अंतर सरकारी वार्ता समिति आईएनसी दो का दूसरा स्तर कहाँ आयोजित किया? मतलब कि आईएनसी का जो दूसरा स्तर है वो कहाँ आयोजित किया गया? ये फ्रांस के अंदर, पेरिस फ्रांस के अंदर इसका आयोजन हुआ। इसका जो हेडक्वार्टर है आईएनसी का, ये कहाँ है? यूनेस्को के अंदर। इसका उद्देश्य क्या? प्लास्टिक प्रदूषण समाप्त करना, मतलब कि जो प्लास्टिक का प्रदूषण है उसे समाप्त करना इसका उद्देश्य है। आईएनसी फर्स्ट 2022 में उरुग्वे के अंदर हुआ था। मतलब कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की अंतर सरकारी वार्ता समिति आईएनसी का जो दूसरा स्तर वो फ्रांस की, पेरिस के फ्रांस के अंदर हुआ। और इसका जो हेडक्वार्टर वो यूनेस्को के अंदर है। इसका जो उद्देश्य है प्लास्टिक प्रदूषण समाप्त करना है। आईएनसी की पहली बैठक 2022 में उरुग्वे में हुई। आगे देखिए दोस्तों, हाल ही में जारी कौन सी विधि आयोग की रिपोर्ट में धारा एक सौ चौबीस ए के तहत देशद्रोह का प्रावधान को बरकरार रखने की सिफारिश की गई? मतलब कि देशद्रोह को बरकरार रखने की जो सिफारिश वो कौन सी रिपोर्ट के अंदर की गई है? दो सौ उनासीवीं रिपोर्ट के अंदर ये सिफारिश की गई है। विधि अब अब वर्तमान में बाईसवां विधि आयोग है, जिसके अध्यक्ष कौन है? ऋतुराज। और इसने अभी अपनी दो सौ उनासीवीं रिपोर्ट जारी की है। आगे देखिए दोस्तों, देशद्रोह का प्रावधान रखने की जो ये रिपोर्ट है इसके अंदर सिफारिश की गई है कि देशद्रोह को रखा जाए। धारा कौन सी है? आईपीसी की धारा एक सौ चौबीस ए आर. और जो ये रिपोर्ट जारी की गई है, इस रिपोर्ट के अंदर आर्टिकल उन्नीस ए जो कि विचार एवं अभिव्यक्ति है, तो इसके अंदर कहा गया है कि आर्टिकल उन्नीस ए जो विचार है वह अभिव्यक्ति पर, पर उचित प्रतिबंध, मतलब कि उसके कुछ भाग पर प्रतिबंध लगाने की बात की गई है। तो आगे देखिए दोस्तों, विधि आयोग, विधि आयोग की स्थापना उन्नीस सौ पचपन के अंदर हुई। एम सी सिलवाड़ इसके पहले अध्यक्ष थे। वर्तमान में बाईसवां विधि आयोग है और इसके अध्यक्ष कौन है? ऋतुराज। मतलब विधि आयोग की स्थापना उन्नीस सौ पचपन के अंदर हुई। पहले जो अध्यक्ष थे विधि आयोग के वो कौन थे? एम सी सिलवाड़। वर्तमान में बाईसवां विधि आयोग है और इसके अध्यक्ष कौन है? ऋतुराज। देशद्रोह, इस रिपोर्ट के अनुसार राजद्रोह देशद्रोह नहीं होगा, मतलब कि जो राजद्रोह होगा वो देशद्रोह नहीं होगा। मतलब कि कोई भी किसी भी सरकार के खिलाफ कोई प्रदर्शन होगा तो वो देशद्रोह नहीं होगा, प्रदर्शन देश के खिलाफ नहीं होना चाहिए। तो आगे देखिए दोस्तों, हमारा आठवां क्वेश्चन है, डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने हाल ही में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया? तो ये किया गया है यूपी के गाजियाबाद में। डॉक्टर मनसुख मंडाविया के द्वारा राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मानक प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन गाजियाबाद यूपी में किया गया है। डॉक्टर मनसुख मंडाविया हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं भारत के।
F S F S S A I इसका जो मतलब क्या उद्देश्य है, भारतीय खाद्य सुरक्षा का उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है ट्रेनिंग और स्किल डेवलपमेंट, मतलब कि ट्रेनिंग देना और स्किल डेवलपमेंट करना। जो इसकी स्थापना हुई थी वो एक्ट 2006 के तहत F S S A I की स्थापना एक्ट 2006 के तहत हुई। इसका हेडक्वार्टर दिल्ली के अंदर है। देखिए दोस्तों, अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रीमियर हैंडबॉल लीग 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? प्रीमियर हैंडबॉल लीग 2023 का आयोजन राजस्थान के जयपुर के सवाई मानसिंह स्टेडियम के अंदर किया गया। ये पहली बार आयोजित हुआ है। इसके अंदर छः टीम थी। फर्स्ट जो मैच हुआ राजस्थान और महाराष्ट्र के बीच इसका आयोजन हुआ। मतलब कि प्रीमियर हैंडबॉल लीग 2023 का आयोजन राजस्थान के जयपुर के सवाई मानसिंह स्टेडियम के अंदर हुआ। पहली बार आयोजन, ये जो आयोजन ये पहली बार हुआ है। इसके अंदर कुल छः टीम थी। फर्स्ट मैच राजस्थान और महाराष्ट्र के बीच खेला गया है। आगे देखिए दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वेकासी विकासम उत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है? ये जो उत्सव है इसका वेकासी विकासम उत्सव, इसका आयोजन तमिलनाडु के अंदर किया गया है। वेकासी का, का मतलब क्या होता है? जो तमिल के अंदर जो जून का महीना हो, होता है उसे ही वेकास वेकासी कहते हैं। जो इस दिन जो ये उत्सव है वेकासी विकासम उत्सव, इस दिन भगवान मुरुगन की जयंती मनाई जाती है। भगवान जो मुरुगन है वे कार्तिक का दूसरा नाम है। मतलब जो शिव पार्वती के पुत्र कार्तिकेय हैं, ये उसका ये उनका दूसरा नाम है भगवान मुरुगन। भगवान मुरुगन साहस व ज्ञान के देवता माने जाते हैं। मतलब कि जो भगवान मुरुगन हैं वे साहस और ज्ञान के देवता माने जाते हैं। इस दिन बुराई पर अच्छाई की जीत हुई थी। मतलब जो पेकासी वेकासम जो उत्सव मनाया जाता है ये किस उपलक्ष्य में मनाया जाता है कि इस दिन बुराई पर अच्छाई की जीत हुई थी। तो जो पेकासी विकासम उत्सव कहाँ मनाया जाता है? तमिलनाडु के अंदर। जो वेकासी का क्या मतलब, ये तमिल का एक तमिल का जून महीना होता है। ये भगवान मुरुगन की जयंती मतलब इस दिन भगवान मुरुगन की जयंती मनाई जाती है। भगवान मुरुगन कार्तिकेय का कार्तिकेय का दूसरा नाम है। भगवान मुरुगन को साहस और ज्ञान का देवता माना जाता है। इस दिन बुराई पर अच्छाई की जीत हुई। तो देखिए दोस्तों, ये थी हमारी आज की करंट अफेयर। और दोस्तों हम हम लगातार अपने चैनल पर डेली करंट अफेयर और फूल पत्ती वाली क्लास का रिवीजन करवाते हैं। और हमने एचएससी ग्रुप डी के लिए साइंस की एनसीईआरटी की सीरीज भी स्टार्ट कर रखी है दोस्तों, जिसमें बिल्कुल एनसीईआरटी बे बेस आपको साइंस करवाई जा रही है। जो अब हम अब अब तक हमने सिक्स्थ क्लास के छः लेसन कवर कर लिए हैं, तो आज हम सेवन्थ और एट्थ लेसन की वीडियो भी डाल देंगे दोस्तों। और हमने टॉपिक वाइज हरियाणा जीके की सीरीज भी स्टार्ट कर रखी है बिल्कुल गहराई से। तो हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए स्टडी विद मनदीप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि हमारा भी मनोबल बढ़ता रहे दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।